हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Target For IQ में। और आज हम बात करने वाले हैं Uttarakhand Judiciary प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से दोस्तों। तो इस वीडियो में हम Uttarakhand Judiciary के प्रीवियस ईयर पेपर को एनालाइज करेंगे, उनकी प्रैक्टिस करेंगे, सो that कि आपको एक ओवरऑल पर्सपेक्टिव भी मिलेगा कि Uttarakhand Judiciary के लिहाज से आपको कौन-कौन सा ऐसा सेक्टर है, कौन-कौन सा ऐसा डोमेन है जो आपको पढ़ना है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ये बताने में ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं कि क्या आपको नहीं पढ़ना है, ठीक है। तो इस पेपर से हम प्रैक्टिस करेंगे उन क्वेश्चंस की जो कि मिक्सचर होंगे, हिस्ट्री से भी क्वेश्चंस हैं, लॉ से भी क्वेश्चंस हैं एंड uh, आपके करंट अफेयर से भी क्वेश्चंस हैं। जो जहाँ पे करंट अफेयर है वहाँ पर मैंने उसको अपडेट कर दिया है अभी रिसेंट के लिहाज से, तो उन चीज़ों के बारे में हम डिस्कशन करेंगे। और एक प्रैक्टिस सेट वन इसकी वीडियो हमने पहले अपलोड की थी, I hope कि आपने उस, उसमें पचास क्वेश्चंस थे उसकी प्रैक्टिस की होगी। और अब जो है अगले पचास क्वेश्चन की हम इसमें इस वीडियो में प्रैक्टिस करने वाले हैं, ठीक है। तो इसी के साथ हम इस वीडियो को शुरू करेंगे दोस्तों, और इसमें देखेंगे कि और क्या-क्या जो क्वेश्चंस हैं उनकी सारी डिस्कशन करेंगे, और जो भी जहां भी कॉन्सेप्ट में कुछ प्रॉब्लम होगी उसको मैं धीरे-धीरे आपको एक्सप्लेन करता चलूँगा, ठीक है। तो इसी के साथ आप वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन इस वीडियो को शुरू करने से पहले आपको एक रिक्वेस्ट करूंगा कि इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें एंड अपने कमेंट्स जरूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी, सो that कि it will be helpful for us कि हम आगे आपके लिए वीडियो ब्रीफ में बना सके, ठीक है। तो कुछ टाइम के लिए पंद्रह बीस मिनट पच्चीस मिनट के ड्यूरेशन में हम पचास क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे, सो that कि आपके प्रीलिम्स की भी एक अच्छी पकड़ उस पर हो जाएगी, ठीक है। तो एक साथ शुरू करते हैं और देखते हैं कि हमारे जो सेट ऑफ क्वेश्चन है वो क्या क्या है। पहला क्वेश्चन देखिए है दोस्तों, exchange under transfer of property act is equal to. Transfer of property act के अंडर एक्सचेंज जो है वो किसके बराबर होता है? पार्टीशन, गिफ्ट, सेल या none of the, none of the above. इसका आंसर होगा नन ऑफ द अबव, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, in case of gift if the donor dies before acceptance of the gift, ठीक है। अगर गिफ्ट के केस में जो डोनर है, जिसको, जिसने, जिसने देना है, ठीक है, हाँ, जिसको गिफ्ट करना है वो अगर एक्सेप्टेंस के पहले ही गिफ्ट को एक्सेप्ट जिसको दे रहे हैं, मान लीजिए मैं किसी को दे रहा हूं और उसने अभी एक्सेप्ट नहीं किया, उससे पहले अगर मेरी, मुझे कुछ हो जाता है तो उस गिफ्ट की वैलिडिटी क्या होगी? वॉइड, ठीक है। Within the meaning of section hundred of the transfer of property act, TPA section hundred के अकॉर्डिंग एक चार्ज, चार्ज की डेफिनेशन क्या है इसमें से? Requires attestation and proved in the same way as a mortgage, requires attestation and does not prove as a mortgage, does not require to be attested and proves in the same way at mortgage, does not prove as a mortgage. बताइए, इसको हिंदी में ट्रांसलेट कर देता हूँ कि संपत्ति अंतरण अधिनियम की धारा 100 के अंतर्गत एक भार को क्या कहते हैं? अनुप्रमाणन की आवश्यकता है तथा बंधक की तरह साबित करना होगा, अनुप्रमाणन की आवश्यकता है और बंधक की तरह साबित नहीं करना होगा, अनुप्रमाणन की आवश्यकता नहीं है और बंधक की तरह साबित नहीं किया जाना चाहिए, बंधक की तरह साबित नहीं करना होता है। इसको हिंदी मैंने ट्रांसलेट कर दिया। इसका आंसर क्या होगा बताइए? तो इसका आंसर होगा C, does not require to be attested and proves in the same way at a mortgage. अनुप्रमाण की आवश्यकता नहीं है और बंधक की तरह साबित नहीं किया जाना चाहिए, ठीक है, ये वाला। उसके बाद आप देखते हैं in the following three cases, इन तीनों केसेस में which lease of immovable property can be made only by registered instrument, ठीक है, निम्नलिखित तीन मामलों में से कौन सा अचल संपत्ति का पट्टा केवल पंजीकृत दस्तावेज द्वारा किया जा सकता है? पहला है केवल वर्षानुवर्षी पट्टा, ठीक है, केवल ए, दूसरा है केवल एक वर्ष से अधिक किसी अवधि का पट्टा, तीसरा है केवल वार्षिक भाटक आरक्षित करने वाला पट्टा, और चौथा है उपरोक्त सभी। इसका आंसर क्या होगा बताइए? इसका आंसर होगा ऑल ऑफ द अबव, ठीक है, ठीक है। अब इसके बाद बढ़ते हैं, the provision regarding transfer of actionable claims are mention in TPA act in. अनुयोज्य दावों के अंतरण का प्रावधान संपत्ति अंतरण अधिनियम में किस अधिनियम में किया गया है? धारा 130 में, ठीक है। In which of the following cases it was held that surrender by tenant is not transfer. किस केस में कहा गया था कि किराएदार द्वारा किया गया परित्याग अंतरण नहीं है? Makhanlal Saha versus N N Adhikari. A gift, अगला क्वेश्चन है, A makes an absolute gift of a house to B with the direction that B shall reside. A ने बिना किसी कंडीशन के गिफ्ट किया हाउस बी को और बोला कि ये डायरेक्शन दिया कि बी उसमें रहेगा। ये गिफ्ट की वैलिडिटी क्या है बताइए? Is valid but direction is void, ठीक है। अब अगला जो क्वेश्चन है उसको देखते हैं कि double possibility rule was laid down in which of the following cases. दोहरी संभाव्यता का नियम किस केस में निकल के आया था, किस केस में लेट डाउन किया गया था?
विटबाई वर्सेस मिशेल में। Doctrine of acceleration is given under which section of Transfer of Property Act? त्वरित त्वरिताप्ति का सिद्धांत संपत्ति अंतरण अधिनियम के किस धारा में दिया गया है बताइए? किसमें दिया गया है? धारा 27। उसके बाद the provision regarding apportionment by time is given under which of the following section of TP Act? समय द्वारा प्रभाजन से संबंधित प्रावधान संपत्ति अंतरण अधिनियम की किस धारा से संबंधित है? धारा 36। A co-owner of immovable property and transfer of property may make a संपत्ति अंतरण अधिनियम के अधीन अचल संपत्ति का एक स्वस्वामी कौन होता है इसमें? क्या, क्या इसमें वैलिडिटी होगी? वैलिड ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी, संपत्ति का वैध अंतरण कर सकता है, केवल कब्जा दे सकता है, केवल प्रयोग का अधिकार दे सकता है थोड़ी अवधि के लिए, संपत्ति का अंतरण नहीं कर सकता है। बताइए, इसका आंसर होगा पहला। ठीक है। Right of redemption can be exercised, मोचन के अधिकार का प्रयोग किया जा सकेगा। पहला ऑप्शन है केवल बंधक ग्रहीता को बंधक धन अदा करे के, केवल बंधक धन को न्यायालय में जमा करके, केवल मोचन के लिए नियमित दावा दाखिल करके और उपरोक्त सभी। इसका आंसर होगा ऑल ऑफ द अबव। ठीक है, अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं। He who seeks equity must do equity in the is the juristic basis of which of the following section of TP Act. साम्य को चाहने वाले व्यक्ति को साम्यानुकूल आचरण करना ही होगा का विधिक आधार संपत्ति अंतरण अधिनियम की निम्नलिखित में से किस धारा में है? बताइए, इसका आंसर क्या होगा? Section 51। The case of Arif versus Yadunath, ये किस चीज से रिलेटेड है? इनमें से कोई नहीं। ठीक है। How many type of mortgage are given in section 58 of the TP Act? Section 58 of TP Act में कितने तरह के मॉर्टगेज की बात की गई है? छह तरह के मॉर्टगेज। ठीक है। Once a mortgage always a mortgage was laid down which of the following cases? एक बार बंधक सदैव बंधक, ये किस केस में कहा गया था?
Noakes and company versus Rice. ठीक है, a lease can be determined by, पट्टे का पर्यवासन, पर्यवसान हो सकता है किस तरीके से, बताइए। All of the above, by flux of time, by implied surrender, by forfeiture. ठीक है, केवल समय के बीत जाने से, केवल विवक्षित समर्पण से, केवल सम-, समपहरण से। ठीक है, तीनों तरीके से। Dhulabhai versus state of MP is related to which of the following under CPC. Dhulabhai और वर्सेस स्टेट ऑफ एमपी जो है किस चीज से रिलेटेड है सीपीसी के अंडर? Jurisdiction of civil court. ठीक है, सिविल न्यायालय के क्षेत्राधिकार से। Which of the following judgment of the Supreme Court deals with the applicability of res judicata in writ petitions? सर्वोच्च न्यायालय के निम्नलिखित निर्णयों में से किसका संबंध रिट याचिकाओं के प्रांगण्य के लागू होने से है, बताइए। Dariyav versus state of UP. The object of oral examination under order 10 rule 2 of CPC is, आदेश 10वां नियम 2 सिविल प्रक्रिया संहिता के अधीन मौखिक परीक्षा का उद्देश्य क्या है? To elucidate the matter in controversy in the suit, वाद में विवादित विषय का विशदीकरण करना। ठीक है, which of the following remedies may be sought against ex parte decree? एक पक्षीय आज्ञप्ति के विरुद्ध निम्नलिखित में से कौन सा उपचार प्राप्त किया जा सकता है? ए और बी दोनों। ठीक है, उसके बाद if the order to amend the pleadings does not contain time limit to amend, party can make the amend between. यदि अभिवचन के संशोधन के आदेश में संशोधन करने हेतु समय सीमा नहीं दी गई है तो पक्षकार संशोधन कर सकते हैं कितने दिनों में? 14 दिनों में। ठीक है, period of detention in civil imprisonment as a consequence of disobedience और breach of any injunction shall not exceed. व्यादेश के भंग या अवज्ञा के परिणाम स्वरूप सिविल कारागार में निरोध की अवधि अधिक नहीं होगी कितने टाइम से? 3 महीना। ठीक है, 3 महीने से अधिक नहीं होना चाहिए। The principle of feeding the grant by estoppel is given in which section of TP Act, Transfer Property Act? विबंधन द्वारा अनुदान का परिपोषण का सिद्धांत संपत्ति अंतरण अधिनियम का की निम्नलिखित किस धारा में दिया गया है, बताइए।
धारा 42 में, ठीक है। उसके बाद where a suit is wholly or partly dismissed under order 9 rule 8 of CPC the plaintiff, जहां एक वाद सिविल प्रक्रिया संहिता के आदेश 9 नियम 8 के अंतर्गत पूर्णतः या आंशिक रूप से निरस्त कर दिया गया है, वहां वादी के लिए क्या ऑप्शंस हैं? Shall be precluded from bringing a fresh suit, नया वाद, नया वाद लाने से वर्जित रहेगा, ठीक है। Section 89 of the civil procedure code deals with which of the following? Civil प्रक्रिया संहिता की धारा 89 निम्नलिखित में से किससे संबंधित है, बताइए। न्यायालय के बाद बाहर विवादों के निपटारे में, settlement of dispute outside the court. Judgment का मतलब क्या है इनमें से? न्यायालय द्वारा आज्ञप्ति या आदेश के आधारों पर किए गए कथन, ठीक है, statement of जजेस on the ground of decree और order. Under which of the following provision of CPC plaint is rejected by the court in absence of cause of action? Civil प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत निम्नलिखित प्रावधानों में से किस में वाद पत्र को वाद हेतुक न होने के कारण न्यायालय द्वारा अस्वीकार कर दिया जाएगा, बताइए। ऑर्डर 7 रूल 11 ए, ठीक है। Which of the following statement is not true in relation to the power of appellate court under code of civil procedure? Civil प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत अपील न्यायालयों की शक्तियों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है, बताइए। यह मामले को अंतिम रूप से अवधारण कर सकता है, यह मामले का प्रतिपेषण कर सकता है, यह अतिरिक्त साक्ष्य नहीं ले सकता, या विवादक विरचित, विरचित कर उन्हें विचारक या निर्देशित कर सकता है। इसका आंसर होगा it can not take additional evidence. An appeal shall not lie from which of the following order under code of civil procedure? Civil प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत निम्नलिखित में से किस आदेश, किस आदेश की अपील नहीं होगी? धारा पैंतीस बी, सेक्शन 35 बी। उसके बाद who among the following may sue for public nuisance and other wrongful act affecting the public? लोक न्यूसेंस और लोक पर प्रभाव डालने वाले अन्य दोषपूर्ण कार्यों के लिए निम्नलिखित में से कौन वाद ला सकता है? ए और बी दोनों, the advocate general only with the leave of the court by two or more person only. A bundle of facts which taken with the law applicable to them gives the plaintiff the right to relief against defendant. It is called as तथ्यों का एक समूह उनसे संबंधित विधि के साथ वादी को प्रतिवादी के विरुद्ध उपचार का अधिकार प्रदान करता है, इसे कहा जाता है लिखित कथन, written statement. What shall be status a suit on party's death? पक्षकार की मृत्यु पर एक वाद की क्या स्थिति होगी? The death of the plaintiff और defendant will not cause the suit to abate if the right to sue survives. ठीक है, यदि वाद लाने का अधिकार बचा रहता है तो वादी का, वादी या प्रतिवादी की मृत्यु से वाद का उपशमन नहीं होगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, place of suing is mention in which part of CPC? Civil प्रक्रिया संहिता के किस भाग में वाद संस्थित करने का स्थान वर्णित है? भाग एक में। ठीक है, अब उसके बाद आती है situation where a person who is either a necessary party और proper party has not been joined in the suit is called. वह परिस्थिति जहाँ एक ऐसे व्यक्ति को वाद में सम्मिलित नहीं किया गया है जो कि या तो आवश्यक पक्षकार या तथा या उचित पक्षकार था, को क्या कहेंगे? असंयोजन, नॉन जॉइंडर। ठीक है, A deposit a box of jewel with B. A ने एक डिपॉजिट किया बॉक्स ऑफ ज्वेल बी पर के पास, who is a well reputed person अपने एरिया में। C alleges that the jewels were wrongfully obtained from him by A. C ने एलेज किया कि ए ने गलत तरीके से उससे ये लिया था एंड बी से वो माँगता है उस बॉक्स को। ठीक है, लीगली बी के पास कौन सा ऑप्शन अवेलेबल है बताइए? To institute an interpleader suit against A and C. Which one of the following is not a dispute settlement procedure referred under section 89 of CPC? निम्नलिखित में से कौन सी विवाद निपटारा प्रक्रिया सिविल संगीत प्रक्रिया संहिता की धारा नवासी के अंतर्गत संदर्भित नहीं है? वार्ता, नेगोशिएशन। ठीक है, Which of the following is the fundamental rule of pleading as set forth under Order 6 Rule 2 of the CPC? Civil प्रक्रिया संहिता के आदेश 6 नियम 2 के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन अभिवचन के मूल नियम है?
All of the above. Every pleading must state facts and law, not law only. It must state material fact only. It must state such facts in a concise form only. All of the above. ठीक है, तो all of the above answer होगा, सारे सही हैं। ठीक है। A suit for partition contains which of the following decree? Partition का जो सूट होता है उसमें कौन सी डिक्री होती है? एक विभाजन, विभाजन का वाद में निम्नलिखित में से कौन सी डिक्री सम्मिलित होती है? ए और सी दोनों, ओरल प्रीलिमिनरी डिक्री और फाइनल डिक्री। ठीक है, तो इसका आंसर ये होगा डी। उसके बाद which of the following deals with the exemption of member of legislative body from arrest and detention under CPC? Civil प्रक्रिया संहिता की निम्नलिखित कौन सी धारा विधायी निकायों के सदस्यों की सिविल मामलों में गिरफ्तारी और निरोध से संबंधित है? बताइए। धारा 35 है। देखिए करंट अफेयर में भी रहा, इसको मैं ध्यान से आपको बता रहा हूँ कि ये अभी ये कुछ सांसद की गिरफ्तारी के लिए लेकर के भी था। ठीक है, तो उनको इम्यूनिटी के रेफरेंस में करंट अफेयर में था। Which of the following section of civil code of civil procedure deals with the stay of suit? Civil प्रक्रिया संग-, प्रक्रिया संहिता के निम्नलिखित में से कौन सी धारा वाद के स्थगन से संबंधित है? धारा 10। Which of the following deals with service of process on pleader in the code of civil procedure? निम्नलिखित में से सिविल प्रक्रिया संहिता की धारा अधिवक्ता पर प्रक्रिया की तामील से संबंधित है। आदेश 3 नियम 5। In which of the following case the Supreme Court held that where the witness became confused in the course of examination, the court could put questions to him to elicit the truth? किस केस में कहा गया था कि जहां पर विटनेस जो है वो कंफ्यूज हो जाता है कोर्स ऑफ एग्जामिनेशन के दौरान, कोर्ट जो है उसको सवाल, अ, सवाल पूछ सकती है उससे सच निकलवाने के लिए। Rajasthan, state of Rajasthan versus any. Which of the following ground is not appropriate ground for temporary injunction under the code of civil procedure? निम्नलिखित में से कौन सा आधार अस्थायी व्यादेश हेतु एक उचित आधार सिविल प्रक्रिया संहिता के अधीन नहीं है? That the property in dispute is likely to be acquired by the government. ठीक है, उसके बाद which of the following section of the Indian Evidence Act makes relevant the opinion of the certifying authority which issued the electronic signature?
भारतीय साक्ष्य अधिनियम की निम्नलिखित में से कौन सी धारा इलेक्ट्रॉनिक हस्ताक्षर के बारे में प्रमाणकर्ता प्राधिकारी की राय को सुसंगत, सुसंगत बनाती है? धारा सैंतालीस A. Confession of one accused person is relevant against another confused another co-accused person under which of the following section of Indian Evidence Act? एक अभियुक्त द्वारा की गई संस्वीकृति दूसरे सह अभियुक्त के विरुद्ध भारतीय साक्ष्य अधिनियम की निम्नलिखित किस धारा के अधीन सुसंगत है? धारा तीस। Which of the following section of the Indian Evidence Act deal with secondary evidence? भारतीय साक्ष्य अधिनियम की निम्नलिखित में से कौन सी धारा द्वितीय साक्ष्य संबंधित है? धारा तिरसठ। Dying declaration to be admissible in evidence which of the following is not necessary? कौन सी कंडीशन नेसेसरी नहीं है डाइंग डिक्लेरेशन के केस में? B, that the person making of the statement was under the expectation of death, ये जरूरी नहीं है, ठीक है। In respect of digital signature which the following is a relevant fact? अंकीय चिन्ह के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सुसंगत है? That the court may direct that person or authority to produce the digital signature certificate, ठीक है। यह कि एक ऐसा कथन करने वाले की मृत-, जो न्यायालय उस व्यक्ति या प्राधिकारी को अंकीय हस्ताक्षर प्रमाण पत्र पेश करने का निर्देश दे सकेगा, ठीक है। तो ये है। उसके बाद when can prosecution be allowed to ask leading question to its own witness? Prosecution को कब अलाउ किया जाएगा कि वो अपने विटनेस से लीडिंग क्वेश्चन पूछ सके? अभियोजन पक्ष को अपने साक्षी के से सूचक प्रश्न पूछने की अनुमति कब दी जा सकती है? जब कोई अन्य व्यक्ति उसके हस्ताक्षर की पहचान न्यायालय के समक्ष करे। When the witness is declared hostile, sorry hundred है, ओके। सो इसका ऑप्शन सी होगा जब साक्षी को पक्षद्रोही घोषित किया जाए, when the witness is declared hostile, ठीक है। तो इसी के साथ हमने, अ, दोस्तों 50 सेट ऑफ क्वेश्चंस के प्रैक्टिस की, हमने हिंदी और इंग्लिश दोनों में इसीलिए ट्रांसलेट कर दिया सो that कि जो हिंदी मीडियम वाले हैं उनको क्वेश्चन समझने में कोई मुश्किल ना हो, और जो इंग्लिश मीडियम वाले वो तो ऑप्शन देख के समझ ही जाएंगे। तो इस सारी चीज़ों को हमने आसान बनाने की पूरी कोशिश की है एंड आई रियली होप कि ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आपके इसमें से सही हुए हों। और जैसा कि मैं आपको मैं, अ, देख पा रहा हूँ कि ज़्यादातर जो है लॉ फोकस्ड, अ, क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और बाकी सेक्टर से भी हैं, ठीक है। तो इसमें जो सीपीसी और ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट इसमें ज़्यादा फोकस भी रहा है जैसा कि हमने देखा। तो इसी के साथ हम अपने इस वीडियो को एंड करेंगे एंड आई रियली होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई हो। तो इस वीडियो को प्लीज़ लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें एंड अपने वैल्यूएबल कमेंट्स ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। एंड तब तक के लिए आपने जो, अ, सेट वन था, अ, एम सी क्यूज़ का उसको ज़रूर प्रैक्टिस करिएगा, ये सेट टू है और, और भी आगे प्रैक्टिस क्वेश्चंस की हम वीडियोज़ लाते रहेंगे। तो तब तक के लिए thank you and good bye.